कैसे हैं आप अपर उम्मीद करता कि अपको अच्छे से होगे देख रहे हैं वोड़े स्पेलिंग क्रेक्षिन के बारे में हम बात करेंगे इस्पेलिंग क्रेक्षिन एक ऐसा टॉपिक है यह दूसरा लेक्चर है spelling correction पर actual में और इसके पहले भी एक lecture हो चुका है आप अगर नहीं देखें तो उसको देख लिए एक ऐसी topic जिसको लोग जो हलके में लेते हैं लेकिन बार-बार गलती करते हैं चलिए देखते हैं ऐसे ही कुछ spelling जो exam में बार-बार दी गई है जैसे एक spelling A B C D A C Q I T A L A Q I T A L A Q I T A L A C Q I T E L A C Q I T A L अब ऐसे देखर के आपसे पूछा जाता है कि find out the correctly spelled option उस option को बताईए find out the correctly spelled correctly spelled को बताना है मतलब उसको बताओ जो correctly spelled option हो option जिसमें correct लिखा हुआ हो एक्विटल की spelling एक्विटल वर्ड जो बना है वो एक्विट से बना है मतलब A C Q I T इसी से बना है ये इसका वर्ब है एक्विट बने होता है एबसॉल्व होता है एबसॉल्व जिसको हम लोग जो है दोश्मुक्त होना कहते है हिंदी में दोश्मुक्त करना दोश्मुक्त होना ये दोनों वर्ड मीनिंग इसकी आती है तो अब इससे पता चल गया कि एक्विट से ही एक्विटल बना है तो इसलिए आप इस आप्षन को तो पहले ही काट देंगे कि यहां पर C नहीं आ रहा है तो एक आप्षन आपका दी वाला पहले से ही कट होगा कि दी वाला नहीं होना है अब जो है कौन सा आप्षन हो सकता है क्या एसी क्यू यू आई टी एल होगा नहीं यह भी नहीं होगा ए ए ल भी नहीं होगा A C Q I, डबल T AL जब AL जुड़ता है उसका तो वहांपर T जो है वो डबल होगा जाती है तो अब दिआन रखना कि डी वाला आप्षन जो है वो आपका सही है दिआन रखना है A C Q I, डबल T AL एक्विटल बने दोश से मुक्ती ठीक है दोश से मुक्ती दोश से मुक्ती इसी को जो है एक्विटल कहते हैं परी होने की जो कंडिशन होती है तो हम देख लिए कि किस तरह से जो है वह एंसर हो सकता है एक्विटल वर्ड को लिखा है चलिए और वर्ड देखेंगे हम लोग इसको आगे अपनी बात को हम लोग जारी रखेंगे spelling correction पे कहां पे करना है कैसे होना है देखिए अगर इसकी बात करें तो एक वर्ड आता है a, b, c, d चार आप्शन है पी, s, e, u, d, o, n, y, m, pseudo, n, y, m pseudonym और p, s, e, o, do, n, y, m, ऐसे जो है चार तरीके से pseudonym की spelling लिखी है वो pseudonym लिखा है आपको बताना है कि कौन सा option correct लिखा है तो ध्यान रखें कि pseudonym की spelling जो है वो p से शुरू होती है, s य, c से नहीं शुरू होती है इसलिए आपका b वाला option cut हो गया है, option b आपका cancel हो गया है, ये नहीं होगा और c से भी नहीं होता तो ये भी आपका cancel हो गया है, ये दोनों cancel हो गया है पहले सही cut हो गया है P से शुरू होती है अब वहाँ पर देखना है कि सही कौन है PSEU वाला सही है कि PSEO वाला सही है तो द्यान रखें कि ये भी आपका cut हो गया है जब तीनों cancel हो गया तो इसका मतलब यही वाला option pseudonym की spelling ठीक है pseudonym क्या मतलब होता है इसका मतलब होता है नेम कि एजियूम्ड बाई एजियूम्ड बाई आथर कि किसी आथर के द्वारा अपनी राइटिंग में फार राइटिंग के लिए जो नाम जो है एजियूम करता है मानता है राइटर उसको जो है वो क्या कहते है pseudonym कहते है मतलब लेखन वाला नाम देखिए अगर कई पर pseudoward ही खाली आता है पी-स-ई-उ-डी-ो ऐसे आता है तो इसका मतलब होता है fake fake होता है unreal होता है artificial होता है ये सब मीनिंग इसकी होती हे तो चुनकि वो सही नाम उसका नहीं होता है खाली उसको फाली होता है उसको खाली एजियूम करता है वो रियल उसका नहीं होता है तो तो pseudo मने fake होता है, unreal होता है, artificial होता है, जाली होता है, अब pseudo का अगर कहीं पर opposite आपसे पूछा है, तो आप comment करके बताईए, कि pseudo का जो है, वो opposite में, vlog में क्या होगा, चलिए यह आपके उपर है, कि आप उसको क्या बताएंगे, हम लोग जो है, अपने अगले वर्ड की तरफ बढ़ेंगे, अगला वर्ड जो है, वो कमेटी की spelling है, तो कमेटी की spelling बहुत बार आई है, देखते हैं क्या है, ऐसे लिखा हुआ है, और पूछा गया है कि कौन सा option ऐसा है, जो सही है, उसमें, जिसमें spelling ठीक हो, कमेटी की spelling याद होना चाहिए आपको, क्योंकि यह spelling पूछी गई है बहुत बार, C-O-M-I-T-E नहीं होगा, कैठाए पहले सही, C-O-M-I-T-E, C-O-M-I-T-E यह भी नहीं होता, यह भी कैंसेल हो गया, दो स्पैलिंग आपकी आल लेडी, कैंसेल हो गई है, C-O-M-I-T-E नहीं होता, इसलिए यह भी कठ हो गया है, अब मिले या ना मिले आइंसर को हो गा यहीं, अब क्योंकि हम जानते हैं, कि जब चारी आप्षन है, तो कोई ना कोई आप्षन तो होए गही, जब तीन पहले से ही कठ हो गया है, तो जो है, अब होना है, वही वाला आप्षन, जो आपके सामने लिखा हुआ है, अब देखिए, एक वर्ड और यहाँ पर हम आप्षन आपको, ए, बी, सी, डी, ऐसा चार आप्षन दे करके, जो है, मैं इसको जो है, आगे आपको कुछ और बातें बता दूँ, जैसे लिखा हो, ए, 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 ए ए डबल जी ए आर ए टी आई ओ एन ऐसा कुछ लिखा है exaggeration exaggeration की spelling कौन से सही है exaggeration का मतलब क्या होता है बढ़ा चाहा करके कुछ बोलना किसी चीज़ को एकदम hyperbolic style में बोलना तो उसकी spelling हमें बताना है कि कौन से ठीख है e x a g e r a t i o n उपर वो पहला वाला सही है नहीं पहला वाला नहीं सही है e x a double g e double r a t i o n ये भी नहीं सही है दोनों कट हो गया है e x e तो होता ही नहीं e x a double g e r a t i o n ये वाला option सही है exaggeration की spelling तो exaggeration माने क्या होता है बढ़ा चढ़ा करके कहना एक spelling है camouflage c a m o u f l a g e camouflage इस word को spelling पूछी गई थी लेकिन इसकी meaning भी पूछी गई थी आप लोग comment करके इसका meaning लिख करके बताए कि इस word का क्या meaning होगा ठीक है तो आज के इस lecture को यहीं पर तो है विराम दिया जा रहा है थाइक यू बड़ी बच्च इंज्वाइ और सेल्फ गई और श्टुडी अज़्ा करकLAN बड़ी रड़ी Christians